नमस्तार आप देखें निउस 24 फर्ष्ट एक्सप्रेस और आपके शाथ मैं हूं मुंता सी तो चलिए सुरुआत करते हैं आज की कुछ खास बड़ी ख़बर चे एटा के मुख्य मंत्री ने एसी टीपी मानपूर मैडिकल कॉलेज को निरिच्छर कर लिया जायजा मुख्य मंत्री ने शंबदित को दिया आवश्यक दिसनिर्देश मुख्य मंत्री उत्तर प्रदेश योगी आदित्यनाप जी ने आज अपने एक दिवस्य जन्पत भ्रमण कारिक्रम के द्वारान मानपूर में भारत सरकार की महतवकांच्षी अमरत योजना के अंत्रगत एटा नगर पालिका परिश्वत एटा सहर के शीवरेज योजना के तहत फेस 106.99 करोड का चनपत के जनपत ने दियों अधिकारियों के उपस्तिती में लोकार पड़ किया है उक्ति योजना तीन चरणों में है जिसके तहर शीवरेज योजना फेस जिन में जौन तीन फेस दो जिसमें से जौन चार एवं फेस जिन में से जौन एक तथा जौन दो शम्मिलित है तीनों शिवरेज योजनाओं में से एक प्रधम फेश शिवरेज योजना पूर्ट की जा चुकी है दोती एबम तरते फेश की शिवरेज योजना का कारे प्रगती पर है मुख्या मंत्री ने ज्वियाइडीडीएस उतरप्रदेश चल निगम निगरिये नगरिये के द्वारा निर्मार अधीन विरांगना अवंतिवाई लोदी अवशास स्वसासी राजचिकिश्य महाविध्यालेटा के निर्मारिकार के स्थलिये निरक्षड कर जाय जालिया है यह मेडिकल वर्ष 2019 में स्वीक्रिद हुआ जिसके तहत परियोजनाओं की कुल लागत 220 तसमला अर्शट करोड है जिसके सापिक्ष 201 करोड की धनराशी अब मुक्त हो चुकी है तो वही पर 200 करोड की धनराशी वहम हुई है वर्तवान में मेडिकल कॉलेज का इंक्याशन परिशत निर्माड कार पूरा कर लिया गया तता हुआ उशेस कार को 31 दिसमिर 2022 तक पूर कर लिया जाएगा मुक्य मंत्री जीने मेडिकल कॉलेज की प्रधाना ज़ारे अध्याने रत चात चात्राओं के बारे में पूस्ताज की तता 72 शुविदाएं इवं बात अबरण मुहिया कराने हे तु आविश्यक दिसा निर्देश दिये वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के वाद फिर से हाजिर होंगे ऐसी कुछ खास बड़ी ख़बरों के शार तब तक के लिए नमस्कार